36 गर में धान की खरीदी शुरू हो गई है राजनाद गाम जिले में धान खरीदी के लिए 96 धान खरीदी केंद्र बनाए गए है जिले में 32,000 से जादा किसानों ने धान खरीदी के लिए रेजिस्ट्रेशन करा है प्रशासन ने किसानों की साहेता के लिए माइक्रू एटियम की सूथादी है जिसके जरीए किसान धान बेचने की ही उपज किराशी में से 10,000 रुपए का ततकाल खुपतान भी कर पाएंगे देखिए धान करिदी का जब सीजन आता है तो जिन किसानों से हम धान करिदी करते हैं उनको भुपतान करने की वी एक बड़ी जिम्मेदारी हमारे उपर में होती है हCH Milk रिया करें करते हैं भी किसान करनि दूसरा हमारे सभी साखाओं में बड़े एटीयम दगे ब लगए है तो उन एटीयम के माध्यम से भी किसान अपनी लाशी का आरप कर सकती है इस वेवस्था को और सुचारू और और सुद्धा जनक बनाने के लिए राज्यसाचन, नाबाट, तंजग सहकारी समस्थाएं अभी की निर्देश में सभी समीतिय में माइक्रो एटियम मसीन अभी उपलब्त कराएंगे जो मसीन हमको अभी अभी प्राफ्त हुए है उन माइक्रो एटियम मसीन के माध्यम से प्रत्य किसान प्रत्य दिन लगबग 10,000 रुपय का आरण भी कर सकता है और उतका पैसा उसने जमा भी कर सकता है तो यह जो हमारे बेंक एंटरगेट में 222 समीत्य आती है, सभी समीत्य में माइक्रो एटियम हम लोगन उप्रत करा दिया है, अभी उन माइक्रो एटियम में हमने जो अपने किसानों को रुपे KCC कार्ट दिया है, उस KCC कार्ट के माध्यन से उरासी का आरण कर सकते हैं, अभग राजनगाओं जिले के सभी 96 धान खरीदी केंद्रों में माइक्रो एटियम लगाया गया है, इन माइक्रो एटियम के माध्यम से किसानों को खरीदी केंद्र पर ही त्वरीत 10,000 रुपे धान बेजने के बाद मिलेगा, हम अभी मौजूद है, राजनगाओं की गठल इस बार जो अस्था कि दूंगे माइक्रो एटियम को लेगा, जी इस बार छतीजगर सासन के निर्देशन सार चोदा नॉम्बर से धान खरीदी की जा रही है, इससे किसानों में भरी उत्सा है, आज इनकावन किसानों का धान खरीदी हो रहा है, जिसमें पांचीजार आट चाफ कटा यहां खरीदी के लिए पहुंचे हैं, इसमें छतीजगर सासन ने इस बार नई पहल किये हैं, जिसमें माइक्रो एटियम सभी छनवे खरीदी केंद्रों को प्रदाय किया गया है, जिससे किसानों को ततकाल सुधा के लिए 10,000 रुके निकासी की सुधा दी गई ह यदि किसान जमा भी करना चाहें, तो माइक्रो एटियम से जमा भी कर सकते हैं, इससे किसानों के बहुत बड़ी सुधा दी गई है, जो रखा हुआ है, किस तरीके से माइक्रो एटियम काम करेगा, कैसे इसमें जो है किसान पैसे निकाल सकते हैं, इसको कैसे चानु किया जा जा सकता है एकदम आसान जैसे कोई मोबाइल चलाता है वासी सेम है इसमें कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है और इसमें हमारे करमचारी है जिनको निकालना नहीं आता हुआ हमारे करमचारी करेंगे माइक्रो एटियम की वेवस्था लगभग राध्यां गाउ जिले के 96 धान खरीदी केंद्रों में जिला साकारी केंद्री बैंक और जिला प्रसासंद वारे की गई है इन माइक्रो एटियम के माध्यां से किसानों को सुविधा होगा शुरिकान त्यादाव एंडी टीवी राज्यां गाउ